वो आघना आधमें को जमने ले देता किसी काम पर उस नख्स के तवार ने होते जहां पूर अच्छे काम्या के लगा फोरॉर नो उसको दूसरी तरफ पिल देगा उसके जमने नहीं देता वाध्मी और धीरे धीरे अच्छे कामों लेट आधमी को दूर करता अच्छे कामों से दूर कर देता ताकि अच्छे काम का फाइदा इसको न पहुचे और आदमी अपने नफ्स का बंदा बन कर अच्छे कामों से दूर हो जाता इसलिए नफ्स की बंदगी से मना किया था नफ्स का बंदा नबने बल्कि वसको हदीद पाक में सबसे बड़ा बेवफूफ का है मन अत्बा नफ्स हुवाहा वल आजिस अच्छे का बड़ा बेवफूफ है वश्चे कामना अच्छे कामना अल्लाह अमानी कि अपने नफ्स की चाहतों को पूरी करता रहे और अल्लाह से अच्छे उमीद रहे बंदा बंदा रहा है नफ्स का और उमीद कर रहा है किसे अल्लाह से सबसे बड़ा वेवफूफ होए इसलिए नफ्स की चाहतों से निखनने के लिए और उसके मकरद के उसके चाहतों से बचने के लिए रास्ता है कि आजरमी विदाय वाले कामों में लगे मुझाहदें के साथ और अमें मश्छतकत की साथ मुझा हदे के साथ हाथ भी करेगा इसके तामत नसी हो जाएगा जमाव कैदा हो रख और हर काम का नफ़ा उसी वख जाहिए होता है कि उसको पावन भी से किया जाता है इसलिए आला तहला ने जो फराइज भी बंगों पर मुदायन किये है वो तसल्सूर के साथ जिन्दगी भर के लिए नमाज पर्द का भी अला ने तो जिन्दगी बजब तक जिएंगे पांच वक्ती नमाज धर आपिल बारियन मुसल्मान मर्द और असका पर रख तो तसल्सल पर्दे रहने का रोजा रोजन को फंप स्थ आपा प्र रखेगा सर्में आते हैं पाब्द किया है भर दे खो हमेशा के लिए ओ इन चीदों का पाहल सब्साद ही अना पौरा मेरम करें और यह प्रोफ मत हैसंवा दोर को वेविद WOMAN के साहथ तो वो जिनन ہी जिननाफी जिननी से उसफर करते हैं अच्छी जिनने की पर है परति है अध्रिय ऑच्रीर बार्ट हो जाएं अध्मी अल्ला से लिमाधाती है जाल्ट है जी रहेम से वहीफथ हैं अपने अप्तियार के आदमी इस दुनिया की मुहपद को अपने दिन से निकाल कर अपने खालीट की मुहपद दिन में पैदा कर देगी। उसके लिए आमाल है सारे आमाल जितने आमाले दावत हैं पुरूज के जमाने में चार्चा मेने में चिल्डे में तीन दिन में और मकाम पर रहकर भी जितने काम है वो इसी के हैं कि हर वक्त हमारा आम से पुर्ण बढ़ता रहे लिए लगा अधितने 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 आदमी दीन बदीन आके बढ़ता रहे इस कोशिश में हमेशा लगा रहे और अपनी दर्वतें जो अल्ला में साथ रखी हैं उन दर्वतों को भी तुरा करता रहे मकसद अमारा पदल जाए है हदद बदल जाए है मकसद दुनिया न रखने है इसलिए बदर्वान इन आमाल की तर्वीब दिये के हर मुसल्मान हर उसलमा अपने कामकाई अपने कारोबार अपने घर की मस्वफियत के साथ अपने मकाम पर रह कर भी अपने दीन का दाई बन कर और दीन का सीखने वाला बन कर और अल्लाह की अबादत करने वाला बन कर और मकलो के पुदा की खिदमत करने वाला बनकट रहे जिसके साथ आदम जिल्दे में गुजाए कि हर वक्त इन का दाई हो रात में दिन में सुबह शाम अपनी घर में धुकार में दोस्तों में दूबी बच्चों में हर वक्त आदमी दाई है आन्दमी का जो मिजग है उस जिफत के साथ आजवी का मिजग के जे पॉजद के साथ वो जिंदगी गुदाता है जा जाता है एक जिंखकी syre मुजग में हसी मुझा है ऩो हसी मुझाग के साथ जिंदगी कुदाका wildly कि वाफ कि अदीजूनु dolahi को में प्राइगा चुट पर जाएगा तो उसकी जाएगा उसके मजगे इसे की मिजगे खुचता नहीं उस जाएगा माä उस जान पुच्ता की है दोस्तों की पाँ जाएगा जोड़पर घुसा करेगा भी बच्चों मेरे तलए जुआ और आदरी का मिजाज बन चुका है गुसा मिजाज बन रहा हथी मजाज बनी हुई है खेर लिगाजद बन लुद्खी है ऐसे हमारा मिजाद दावत का मिजाद बन जाए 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 कि इसे लोगों को पुर उमीद करेंगे, कि अल्ला बहुत पड़ा, कोई बीमार के पास चले गए, तुसको कहेंगे, भई गबराने की बार करें, अल्ला बहुत पड़ा, अल्ला खिफा देदेगे, नहां बहुत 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 बह गबराने की बात में अल्ला ही रोजी को देता है अल्ला बहुत बड़ा है जैसा मौका होगा हम वहां जाकर अल्ला की सिफ़तों को बोलेगे इसकी बढ़ाई को उस जाजमत को ताकि हमारे मिज़ाज में भी दावत आजाए दावत आते पीते उपते बैड़ते सोते जाते अल्ला की तरफ बलाने वाले हो लोग कंपणियों का काम करते हैं सेल्समें होते हैं सेल्समें कपड़े की कंपणी का सेल्समें हैं जुदे की कंपणी का सेल्समें होता है दवाईों की कंपणी के सेल्समें होता है तो उनका काम ही होता है कि रोजाना 15, 20, 50 लोगों को जाकर अपनी कमपनी का तारूप करवा देए और उनको जाकर समझाते है कि हमारी कमपनी की चीज़ है उसका ये फाइदा है उसका कलर ऐसा है उसका पैगी पैगी इसा है और उसके इसके असराद ऐसे हैं और वोगों को समझाते होता है अपनी कमपनी का काम करके है वजर't के हाते चंड पैसों के लिए 30,000,50,500,500,500,000 उपयके लिए तो वो उनका मिजाज बना रहता है जहां जाते हैं वहां वो उसकी की बात चाहते हैं उसकी ट्रेनिग लेते हैं लोगों को कैसे समझाए जासे ये हमारा एक काव है हर मुसल्मान के जिन्मे है हर मुसल्मान के जिन्मे है कि हर मुसल्मान दूसरों की सामने जाकर अल्ला की बड़ाई बोले अल्ला की आजमत को बोले अल्ला का तारुख उसकी पहचान उसकी औरखान करा रहे हैं यह काम है हमारे जुने हैं और सारे आलम के इंसानों को उसका तारू उसकी पहचान कराना यह हमारे जिम्में है कि हम सब को पहचान करा रहे हैं जहां जाएंगे वाँ बोलेंगे वही फिलाता है वही फिलाता है वही रग है जिन्दगी और मौत का मालिक एक अल्ला है जमीन・ असमान का मालिक एक अल्ला है जिसने पूरी काईनातको अपनी फोड़त से बनाया है रो अपनी पुद्रत से इस काईनात की लिजम को चला रहा है इस निजाम में उसका कोई शरीक नहीं है बिला शर्कत गयर कोई उसका शरीक नहीं है तन्हे तन्हा अकेला किसी के ताउन के बगएर किसी की बदद के बगएर अपनी खुद्रत कामिला से इस काईनात के निजाम को भी अकेला चला रहा है उस अल्ला का तारुफ करवाने का काम हमारे जिन में है कि हम रोजाना इसको बोले और हुदूर अलेसुला के आनुख कर आए हुदूर आनुख कर आए हुदूर सम्लिदी में दूख से की लिखी और यह लीरिया। और फियामत तक नवीवत का दिरोजाख को ने हो लिकिन कार नगूत जारी डाली कि आद अतलूत के बार आखी ओम्मन को अ करें यह वारत बनाया अटारी नगें बनाया इस उम्मट वो और इस उम्मक की अफराद अब दुनिया के ओम को पुझत सल्लिट अवाला मुबारत लेखाएंगे हम सब आप सल्लिट अब के वारिख हैंगे कि आप वाली मेंत हम खुट करेंगे आपका क्या काम था अल्ला है कि बंदों को अल्ला से जोड़ने का काम था और अब अल्ला की इस खानों को सिफतों को हुदूस अल्ला के खोरा और सम्झाया परदा हटाया अगा का तारू आप है। आपका तारू कर अखारू आपका तारू कर्वाय रुजा बहुत ब़ुज्वाbank पी था है, इसके बढ़ाई के उस खिर्याई के, और उसके शिफतों को खोला, बढ़ारू संखन को अखे टारू कर दा घ्रवायद कर वहुद है। जो है रोजाना की मेहनत काई गंटे की जो मेहनत है घरगर की घरगर की जो हमारी मेहनत है रोजाना हर घर में जाकर हर मुसलमान से मिलकर बैठ कर उससे जो बात करनी है वो यह नहीं बात कि अभी अब अल्ला से गाफिल है उसकी शानों से गाफिल है उसकी सिफतों से गाफिल ह इसमें मुफ्तलित कौपा पर परेशान हो जाते हैं आंपे बीमार होता है तो अल्ला की जो सिफते शिपा है शाफी है उससे घाफिल होता है आदमी इसे खबरा जाता है दर जाता है बीमारी से बीमारी से दर जाता है तो कि अल्ला की जो सिफत है जो शाफी है वह शाफी है उससे आदमी नावाफित एक बीमार हुआ किसी बस्ते में कोई डॉक्टर के पास देया और डॉक्टर उसके घबराने की बात में एकीन दिन में अच्छ हो जाता है यह बोलिया आपी ठावला इस तो को दिन हो जाता है किमजा आदफ है अपर औरॉक्टर को एक प्सथाए और नंहीं कोई कहता देटा बहुत को दोक्तर 35 का या। बाइन लिए भी इस्वे घबरा जाता था मीमारी मे में। कि ऐसे ही रिस के मसले में बिरोजगारी आते हैं पी घब्रादा मुसल्मान कभी बिरोजगारी से लिए और ता मुसल्मान अभी मन्दी से हो रहा है नहीं ड़ता है इस दर से तुम अपने बच्चों को गतल मत करो ला तक्तुलू फश्यत इम्लाग नहनु नर्जकुहुम वईयाकुम रोजी दने वाला कुन है अल्ला हुम है हम रोजी देंगे उनको भी और तुमको भी नए आने वाले जो बच्चे आएंगे उनको अल्ला क्या रहा है कि वो तो अभी आये लेकिन उनका रज़्दा की मैं हूँ तुम इस दर से बच्चों को नहीं आने दे रहे हो कि इनके तालीव का इनके ठाने का इनके कपड़ों को पार्मूला अंकल समझाया थी लोगों ने कि बच्चे जितने ज्यादा होंगे तो फिर उनके लिए हर साल इतने कपड़े और उनके लिए मकान और फिर उनके लिए शादी का इंतिजाम और फिर इतने सारे मसाइल पहला क्या रहा है कि तुम रिस्क के खौप से तंगी के खौप से तुम उनको पतल मत करो कि नहुं नर्जुकों वहियाकु कि उनके भी रजाप रोजी हम देंगे और सुमारे भी रोजी जैने वाले हमें तो जो अला की सिफ़ते रजापियत पर यकीन दखता है वो कभी रोजी की तभी से डरेगा वो मंदी से कभी नहीं देगा उसको बता है कि रोजी तो अल्ला देता है आना उसको खिलाना और उसके जवाबदारे लिए हैं यहां पर नहुन और जुकों जहाम रोजी देंगे उसकी जवादारी में यह थो कि दि मिलारी में देखिए उसको बोला नहीं गया है इसको सुना नहीं गया है बोला वो गया है कि बहुत पंचे ज्यादा होंगे तो क्या होगा उसी के मेंसेजित देख रहे हैं कि वंदर अंदर वो घुशा हुआ है कि का होगा मंदी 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 कि और आपनी डर रहा है एक डर है वह ऐसा ही डर है यह से बच्चे रात के अंधिरे में दुश्रों को ड़ा देके जीन आया जीन आया वहां तो जीन का बाप भी नहीं है लेकिन वह सारे बच्चे डर के पॉने में बैठ लागत अन्य को कुछ है नहीं है ऐसे अजी मंदी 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 तो तक बैरे हुए से अधि रहे हुए अरब पती डरे हुए से में हुए अल्ला को पहचान ने रहे हैं जिस अला ने एए इसमाईल अलेए स्क्षरम आज़ते हाजिया के लिए वहां चटील मैदां में बादी गयर भी जरा में बादी गयर भी जरा जहां खेती होने कि कोई उमीदी ने और आच अच्ट नहीं हो रही है लुट ना अज भी वाँ खेती हो रहें वसलादी हैं दिल्कुल पत्थर हैं पत्थर पहाड़ हैं और अपने पेठे और अपनी बीवी को तन्हा कोई मुहाफिज नहीं वहां कोई जानवर नहीं वहां जिसका दूज निकाल कर भी सकते कोई परिंदा वानी फड़कता हैं पानी का कोई इंतिजाम नहीं हैं एक सबक है यह उम्मत के लिए अल्ला ने इसकी स्थे को वैसे नकल किया है कि अल्दी अल्ला को कैसा पैसा जालिए यारबना इन्नी यसकंतु मिन जुर्यती जवादी वैंल्दी जर्ख जैर इंद वैदी जर्ख आंवेती काल्म रभ्बना लिकी मौश्चलात पजाल अभदतें मिन अननास पाभी इलैने वर्दुख ओम मिन अत्तमरात इल्ला का ये कि अल्ला में इनको यहां वादिय बैर भी जरा में जाना पाँ ही नहीं है ऐसी जगह पर तेरे हुकम से छोड़ कर जाता हूं कि यहां बस इतना है कि तेरा तेरा घर है यहां और तू छोड़ कर जा रहा हूं या अल्ला ताके वापनी जिन्जगी का मकसद या नमाद पढ़े मकसद पूरा करें यहां कि नमाद पढ़े यहां नमाद भाई करें तू लोगों के खुलूब को इनकी तरफ भाई कर दियाना इसलिए जब इनसान को सबसे पहली जो दरूब तो रुट होती कि अंसीघ की होती हुआ अशीया अचिया अचिछा कईला कर दिया तो इनको फालों की ऊजी यहां घाना जी एनके तैरे शु कर उल्माद र столько यह महली हुआ इनको थो कुछंट faculty तो इनको लाने वाला कौन है तो बादिये घर भी जड़ा है चटियल मैंदा और इब्राइम अलएश्वाम मांग रहे क्या वहां फल किलाई हुए तो अच्छे से अच्छे फल दुनिया के वहां होते हैं पहतरी फल होते हैं अला कि वहां कि फलों की खेती नहीं हो लेकिन दुनिया के बेहतरी फलों मीटे तो तो सिफ़त है उसकी क्यों रजाप थे सिफ़त से नवातिफ हैं इसलिए minesदी से ड़लते हैं वह हमें तर्किला करना है इस मंदी के खिलाब तेजी का तर्किला करना है कि इसलिए यह बादवते हो यहाँ से उतार चड़ावाता है हैं बंदों परू बंदों के आमान की वेज़े से आता है कि वामान अच्छे हो ott Unavalा खुश होता है बर्क पहले क्या को डरूमा खुलता है बर्क्त ऑं Nag PM की बर्कतें में दहाने खोलता है सिब्गों के अच्छे कापने इमान इसn MT-17umed आमान से अखलाब से यह रार अक्ष्छ कामों तन त humility में गरखंटे ड्लाय चाकर एक मुसलमान भाई के पास एक से अल्ला की इनसी आफाफ को संझाय के अक्छाए और पुरे फैसले लाग जी दरफ जाते हैं अच्छे कामों पर आश्मानों से अच्छे फैसले आएंगे और काम की ठालस कोई भो घुए आनुए हुआ कि जो उसकी तरफyahसरा हुआ है इस लिए दावत जानी है दावत और दावत का मिजाज बना सनाथ किया हसी मजादा वाला जहां जातां वाल किया करता हुआ कहता हुश्ट की टविए को न है गालता है और जिहां की हांकि षण जाता है वाहन वलोगों पर गवावत करता हैं फिलाता है नाचा कर वाrifांस किसी को कपंड़ा िलाता है सपी आदमी ऐसे लावत की तभियत वाला जावत के भिजाज वाला आदमी अभी मोह, अपनी बiron—पनों में परायों में जहां जाएगा वहاں लोगों को अल्टी Zar पुलाएगा अधारोट करवाएगा अल्ला की पहस्जान करवाएगा उसके पोलादि बोलेगा आजमी उसको याद करेगा हर वक्त किसी को याद करेगा जुछ सबसे बड़ा मुखिन है सबसे बड़ा मौसिम है आदरी अपने मौसिम को याद करता है उसका अच्छा तद्किरा करता है तो सबसे बड़ा एहसान करने वाला है उसकी एकजाद है इसलिए ढ़ाए घंटे में जाकर इसको बोलना है जावद जैनी है और हुदुर सल्ले लगासम के दरीखों में काम्या जाकर चाला हैं इस नियत से बोलना है कि हमारे नियत से इसको बोलना है कि हम इसके पावन बन जा है हमारा दिल असर ले भी लेए इस से इसलिए नियत बना के जाना तरहें इंटर में जब मुला कातों जावे तो दो रकात नमास पड़ें दो रकात नमास पड़ें पिर अल्लह से कहें किया अरॉ लई जांरे हमें हिजाए देlaşे अपनी बढ़ाई का अपनी आस्मक्त का यकीन नमारे दिनों में पैड़ा फरमा दें वो एमान जो तू चाहता है वो एमान हमें बोलने की भी तोफिक देदे और उस एमान की हकीकत हमें नसीद फरमा दें अल्ला शाति मांगेगा ऐसे मांगेगा जो आजमी अपनियादी दरुवर्त को माँदा है जीसा है कोई बेवालाद आदमी हैं दस साल इस साल शादी को हो गए और उसका पच्चा नहीं हो रहा है तो जैसे लिए जाक्त है को बुद्र के पास जाएगा तो उनको एक ही दूआ हो गी उसके पास है कि मेरे गड़ पच्छा हो इसकी दूआ को ऐसे हर हर इमान वाले के अंदर की तमन्ना और अंदर का अज्म और इरादा यह हो कि अल्ला हमें इमाने कामिल नसीब फर्माएगा अदायत की दौनत से माला क इसलिए रात बिन उठते बैटते सोते जाते आते जाते आदमी जो दौआ करेगा वो इसकी दौआ करेगा और इसके तारीम भी हमको हुदूर अल्हिससलाम ने और हर नमाज में सुरह फातिहा में इसको पढ़ने को बताया सुरह फातिहा पढ़ने हर नमाज में कि जिन सुरादल मुस्तकीम या लाहने सीधेरास टेकी हिदायदे देते सुरादल लजीन अनामत अलिए उल्वन करणा जो मुन नम अले हैं जिनपर इनाँ किया है सुरादल लजीन अन्वन अले हिं जिनपर तुरे अनाम्कारों कर लोगे जिसकी विदायत आद्मी माँ रहा हैं कि अल्ला हम उप रास्ते पर चला है जिन पर दिरा इनाम हुआ शुरात अल्लबीन अन्हंत अलेह वैलिल मख्जूम अलेहिं वलग्वाली कि मख्जूम अलेहिं के रास्ते पर मच्छा रहा है जिन पर तेरा वजब हुआ है जिसरे वजब नादिल हुआ है अइसे लोगों के रास्ते पर हमतुन चला है और जो लोग घूम रहा हुँ गए है सीधर रास्ते से हट गए एक तो वो है उनकी बेदीनी उनकी प्याहलत उनकी अिनाद और सरकशी की वज़े से वो यहने गिताब का एक तपा है और जो गुम्रा होगे रास्टे सहट गए ऐसे रोगों के रास्टे पर भी हमको मत कराना कि रोज़ना की जुआ को हम मांते हैं लेकिन हमको पता बता होता कि क्या मांग रहे हैं यह हमारी बन्यारी ज़रूट है वहला कि रास्टे पर चला दे it जिन पर तेरा इनाम हुआ है और वोगों के रास्टे से बचा दे बिन पर तेरा खज़ना झाव Leadership हुआ और जो रास्टे से हर्च कुम्रा हुए है ऐसे लोगों के रास्टे पर हमको मत चलाना दूआ भी करवाता है कि मैं अस्टा हो जाओं हरुआ जब तक इजमिनान बफ रिपॉर्ट नहीं आ जाता कि वहां तक वो फिकर में रहता है उसी की दूआ करता सद्का देता है ऐसे हम सब बिमार है बेदीनी गुम्राही जहालत अल्ला से दूरी हुदू सललाओ ठालिक की अ कमी जिस सारी बिमारी नंगर है इन बिमारियों का रियाज है कि रोज़ा ना कमस कम ध्राई गन्टा ऑफने काम्ता के अपने कारुबार में से और अपने जीगर मजगुलियों में से कमस कम धाई गंटा पारिख तरगे इन बीमारियों के ईलाज की नियत से कि खुद मेरे अंदर से ये कमिया ये बुराईया खत्म हो जाए और मुझे इमान का कमाल मिले हुदूर अलिए स्वाथ तरगे बुराईया खत्म हो जाए मखलू के खुदा की खिद्मत का जजबा पैदा हो जानमाल अल्ला के नाम पर लगाने का दाईया और जजबा पैदा हो इस नियत से रोज़ाना ठाई मिटा लगाना है लगाओए इंशानला उप लगाएंगी बजाली यह नियत करके पिर väला से मांगना है एशानला हमें इस्की भी तव्पिछ दे गає और इस्तिकामत के साथ चलना है इस्तिकामत के साथ, वावद्धी के साथ नकाँ उसी बक जाहर होता है इसी भी काम गा किसी भी काम का नफा पाबन्दी से करने से जाहिए होता कभी किया फिर छोड़ दिया उस से नफा जाहिए नहीं होता बलके बाथ शूर्टों में नुःसाम हो जाता है जिसलिए इस्तिकामत के साथ चलना जिसको काम बनाना है कि हमारा एक काम है और हमारी अपनी जरूरत है दूसरों को फाइदा जरूर होगा इसके वो इसके खुसूसियत है दावत की लेकिन हमें अपनी जरूरत समझ कर अपनी नियत से सबसे पहले नियत हमारी अपनी होगा नमबर दो पर दूसरों की होगा पहली नियत हमारी कि हम कितरा इसको बोलते जाएंगे यह हमारी विज़ा है यह हमारी पौराफ है यह हमारी जरूरत है ताजिरादी अपने तिजारत की बातों को अपने तिजारत की बातों को जरूरत समझता है तिजारत की लाइन के उच्छी से वाफिव होने को जरूरत आपने तो घृष तमढ़ा दो घंटे तीन घंटे उस्माहर में रहता है और इसको अपनी दोडरूरस समझता कि इसको पीड़ुरस समझता है कि वहाद दिएकर कि जेगा बनाता है मर्कीत आए हैं तो जा कर थेके पर खड़े रहते हैं अपनी जो समझ के तो आते हैं बीखन्टाब कुभी डूर्गन्टा निकल जाति फिर कमेलता उनको वासके ऐसे ताजिर लोगां के तिजारटी Laser 어때 हैं। उना कि चैन्तलों पर जाकर बैठते हैं अपजलिजरों के लिए जाते हैं अप से बनाई में गर्वी सर्वी बारी और जितना तकादा होता है उतना वक्त लेते हैं तो इससे तिजारते तरफ़्ी कर रहे हैं और बुलियावी और शौबे उससे तरफ़्ी कर रहे हैं लेकिन दीन की निस्पत पर दीन की निस्पत पर दीन को अपनी दरुष समझ कर दीन सीखने के खा भी ऐन व क्रद्थी तुर्जवरा सूल जोर vê हुख रहे हैं मुण्भान है उस्लाहने मार्कीट में अ के मस्डिदों में देखते हैं मौले में रहने वाले मुस्लमाद रालिग नमाज में आने वाले पचारा जाते जुमा में 500 आ जाते हैं जोहर में आने वाले 60-70 हैं रिशा में आने वाले 100 हैं तो 20 पिसद हुए दस, बारा, चौदा, सोला, बीस बहुत ज्यादा बाजर इलाखों में ज्यादा मेहनत हैं, काम हैं तो वहां नमाजों की कुछ तादा निज़र आती हैं 30 पिसद, 30 पिसद, 40 बाकि अमुमां 15 पिसद, 10 पिसद, 8 पिसद, 5 पिसद, 2 पिसद, 1 पिसद, जो जो उसलाइन का काम नहीं है, जो सब की दरूरत हैं, हमारे दीन में भी इसमें इस्तिकामत प्यदा होगी, जो हम दीन के खादिर, रोज़ाना वक्त तारिख करेंगे, तो खुद हमारे दीन में इस्तिकामत आए, हमारी नमाजों में, दिकर में, तिलावत में, अबादत में, दीन सीखने के जजबे में इसाफा होगा, ल्ला की रज़ा का जजबा प्यदा होगा, इस सारे चीज़ों के लिए ये ताई घंटा रोज़ाना, उसी में पिर मुहले के गरीब यदीनों की ख और ये सारे मवाक्यtte में दो इसको सोचना है और इसका निजाम ते करना है, शहरा जो दान भोदाना को इसके लिए है, किसी एक नमाज के बाद इतमिनान के साथ बैटकर इसको सोचा जाओ, उस मौले के साथ लोग मस्जिद में कैसे आ जाओ? हमारी बस्ती में कोई बेनमाजी ना रहा है यह हमारे अंदर का दर्द हो यह अंदर का खम हो बस्ती में कोई बेनमाज है नमाज अल्ला का बड़ा फरीदा है अहमे फराइद में सहीमान के बाद का सबसे बड़ा फरीदा नमाज है जिसके खाइम करने पर पूरे दीन के काईम करने के, पूरे दीन को काईम करने को कहा गया और इसके गिलाने पर तोडने पर पूरे दीन को मिटाने का कहा गया जिसने नमाज को काईम किया, उसने पूरे दीन को काईम कर दिया और जिसने नमाज को भा दिया उसने पूरे दीन बढ़ा दिया ऐसा पड़ा अहम परीड़ा जिसको सबसे पहले कोच रहा है अपने मिश्चरों के सौपीसर लोगों का तालुप मज्जिस से कैसे हो उसकी मजबूत दावत और इमान के बार पिर नमाज की दावत के घर गर जा अपनी दवाई के फाइदे बताता है अपने कपड़े के फाइदे बताता है और जो चीज लेकर आए उसकी का फाइदा बताता है ऐसे हम अपनी दावत लेकर घर घर जाकर इमान का फाइदा बताएंगे और फिर नमाज का फाइदा बताएंगे कि नमाज पढ़ने के क्या- नमास काईब करने के फाइदे एक दिमाने सलाथ के फाइदे नमास के लिए घर से वुजू करके जाने का फाइदा है जिसको नकल किया हमीफा हुआ हर कदम पर नेकी मिलती है हर कदम पर एक नेकी नमास के साथ पढ़ने का फाइदा बताया है पहली सब्सक्राइब करके लोगों को बताएंगी नमास में रोजी की वरकत का फाइदा बताएंगी जो आज्की फाइदी से पढ़ेगा उसको अल्ला-थाला प्हुनी ही नाम देगे कि अल्ला-थाला उसकी रोजी की तंगी को दूर कर देगा तंगी अभी दुनिया में अक्सरीएत तंगी मैसूस कर रही है मैंने में दो लाग कमाने वारा भी तंगी में सुस्का रहा हुआ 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 लेकिन तंगी नहसूस कर रहा है तो लोग अमोमन क्या सब्सक्राइब घर में कोई जंदा शुरू कर दो घर वाले में कोई जंदा करेंगे तो तंगी दूर हो जाए वो तंगी इससे दूर नहीं होगी बाद रोस सोच्छा के बच्चा कुछ कारोबार शुरू कर दो तंगी लेकिन तंगी दूर होती जूर कि उसका जो असल सबह में तोसरा हैं कि तंगी में नीचे से लिगज है खुआ है तो उसमें एक मोटर से पानी डाला जा है लेकिन पानी जतना आता है उत्ला नीचे से बे जाता है है एक लोगों को बता आए कि जोगों को बता है कि दूसरा करेंगे तो उसका एक करेंगे तो दोड़ एक विए तो क्यों कि असलर करेंगे क्लेक्शन का में रहा है कि और फिर साड़े तेज गंते बंद रहेगा करें कि इसे रोजियों की तंगी का मसला कारोबार बढ़ाने से हल नहीं होगा कि शोहर भी कारोबार करता है नहीं हल हुआ तो बीवी नहीं चुरू कर दिया कर दें कपड़े का जूते का उससे हल हो जाएगा और उसके भी नहीं हल हुआ तो बच्चे को भी फंद्रा साल को में काम भी लगा था हमें जाक जाकर एक एक फर्द उम्मत को समझाना है कि रोजी की तंगी का मसला नमाज के जरिये से हलोगा इसके जरिये से हलोगा नमाज के जरिये से मसला हलोगा जब उम्मत नमाज पर काईम हो जाएगी और नमाज में इकामत इसलाग का हुकम दिया है इकामत इसलाग का कि नमाज को काईम किया जाए तन्हा नमाज पढ़ने से इकामत इसलाग नियुक्त बाजमाद मुसिलों में जाकर एकिमाम के साथ जमाद के साथ नमाद को फुकाहान एकामत सलाथ लिखा और बगेर जमाद की नमाद को तो फुकाहान एदाए नाकिस लिखा है वो अदाए कामिल नहीं है और एकामत होगी वो जसले बाजमार मस्टिदों में पाठ इसम continuingim is the Lord यह हमारे बस्तिओं में हमारे महलों में कोई बेनमासी नर्स ठीजिए वा चार मेने बाद में जाएगा था हमें उसको चार मेने क्वी बाद कर लिए तयार करना है किले के लिए तयाय करना है तीन दिन क Ony जीए करना है मुखामिका के लिए करना है लेकिन इसके साथ साथ हमें नमाज के फदाहिए बचाकर हुआ इसको न tussen अक्डा नक्डी ये काम तो असानी के साथ हर मुस्लमान कर सकता है कि वो पाँच वक्त मन्सिर में जाकर बाजमात दौब पुड़े हमें इसका दाई बनना जो हमारे च्छे सिपात हैं इमान के बाद दूसरा नमाज है फिर इल्म और धिक्र हैं धिक्राम मुस्लिम हैं इखलास नियत हैं और च्छटी बात है तफरीव वक्त चले चा सक लंबरों की दावत भी पूरी फुवत और पूरी बसबुद्धि के साथ एगर हें और कोशिष करनी है कि हमारी बकीयों में हमारे महलों में कोई देना सी कि बिःता है । मश्रूर के ऐिये सारे उसलियों को मिखाना यह पास साथ आद्मियों का काम नहीं वह कोई ग्रूप नहीं macam यह उच्सोटी से कमेटी नही है जैसमें मजजिदी की कमेटी होती है उसमें ज्यादा अगिंअ होते हैं तो अ opposite कि नहीं ज्यूधels मुख्यों होंगे अतना चाम होगा मस्धिदवार जमाथ हैं और मस्धिद में वाला हर मस्धिदवार जमाथ का जिम्मेदार हैं हरे खोंगšोन में शरीक सारे ह wondersना शरी जरीक आठां बेख कर सतर जोड़ें और सोचें कि हमारे महलے में कोई बेनमजी दर्द सारे लोग आवे और उसके लिए रास्ता हमारे पास क्या है हमारे पास गंडा नहीं गाली नहीं ताम तक्मी नहीं दुष्मनी नहीं है दोश्मनी नहीं जोस्ती हैं दौाएं प्जाइल हैं यह हमारे अस्बार Megan मुहफद हैं, सबाजू है लोदो लोदो तीन टीन की जमाद है बना कर अब महले कि एक एक फर्द, एक घर एक एक फर्द के पास पहली कोशिश ये कि घर में बैच कर बात करें अगर घर खोटा है गज़ जाई त्युत नही रही है मसला नमाज सहल होगा जिस खबर में हमें कयामत तक सोना है यहां को पचास साल रहना है पचास साल का मसला है रोजी का उसका हल भी इसी में है और इस पचास साथ साल के बाद कयामत तक जिस खबर में सोना है उस खबर की राहत का सामान भी नमाज में और फिर उसके बाद मेदाने मेशर में जाकर अपनी जिन्दगी का हिसाब देना है उस जिन्दगी के हिसाब की आसानी भी नमाज नहीं है और फिर माना से हर फर्द को पुल्सिराब से गुजरना है उस पुल्सिराद के रास्ते की आसानी का सामान भी नमाज की पावंदी लेए और फिर आदमी को जन्नत तक कहुँचना है तो जन्नत का दाखला भी जो है वो नमाज की पावंदी पर आसान हो जाएगा पूरी पूवत के साथ अपनी बात को समझाना है पूरी पूवत के साथ और हमें अच्छा दाई बनना है हमारी ये पहचान और शनाफ़ों के हम दाई हैं अपने दीन की दूसरी हमारी कोई औरखान नहीं हमारी कोई औरखान नहीं दूसरी जितनी शनाफ़ों पहचान हमारी है और घराइन बिए नगahlदर कूछ अधार पहुंद इस राजिस तो पुरी गाउट है अधे गाउं के माली पार चोटा है चोटे से गाहूं के आधे गाउं मालिक नहीं हुआ तो क्या है कुछ नहीं लेकिन ऐसी चीज़ का आदमी दाई है अपने दीन का दाई है कि जो दीन दुनिया आखरत गौर्ण जहान में उसे भी चमका देगा जो उसकी दावत दे रहा है और उसको भी चमका देगा जो इसकी दावत पबूल कर रहा है ऐसी सबर्दस चीज हमारे पास है और यह लाइक की तरफ से दिया हुआ एक काम है पार्ट टाइम करने का नहीं है कि भै अभी सीजन नहीं है फारिज है तो मुझी साथ बोलो कितने तकादे हम तयार पार्ट टाइम करने का यह तो अपने कामकाज अपने कारोबार और अपने जिन्दगी के तकादों को आगे कीछे करके अल्लाह का काम समझ कर कि मेरे अल्लाह की तरफ से मेरे तरफ मतवच्च हुआ जिस काम पर हमारे आपके आखा अदरत मुहम्म्द अल्लाह आले उसल्म बादार भॉड इसके Kकिल 江řсь कर रहे हैं किसी संटर्दार जायकर मुझ यहिवा सृकाई का किए अन्य वैसर्दार क्षा स्कतिorkाई और रहें हैं और कलाश कर रहेंगे और कमी मीना की वादियों में हैं और वह जातर अल्ला। एक मिरास हमारे पास मामूली चीज़ नहीं है पार्ट काइम करने का काम नहीं है जबिल मंदी है कोई गम गल्दा नहीं चलो गम लिख में चले जा यह तो अपने कामकार की तर्टीब दे कर अगर दुनिया का जाहिर में कुछ नुक्सान दिख रहा है तो उस नुक्सान को बरदाश करने का काम जैसे आदमी अपने इलाज में अपनी दुनिया का नुक्सान बरदाश करता है यह इलाज के लिए डॉक्टर एक लाक रुप्या मनता है लाक रुप्या देना असान है अपनी दुनिया का नुक्सान करता है उस हिलाज के बार दॉक्टर एक महीने को आराम कहता है तो एक महीने आराम करना असाल है दुकान चोड़कर का रुबार चोड़कर अपने रुबार को जरुबी समझता है एक महीने बर दुकान का रुबार का हरश करता है नुकसान करके आदमी अपना इडायत करवाता है ऐसे एमान बनाना और हिडायत हासिल करना अल्लह का तालुप पैदा करना और उम्मत में चल्बिर कर हिडायत की महनत करना ये हमारा एक काम है इस काम के खातर अगर हमारी दुनिया का कुछ नुकसान जाहिए में नजर आ रहा है उस नुक्तान को हम अल्लाह के लिए बरदाश करेंगे लेकिन यहाँ अपना वक्त पूरा देंगे इसमें कमी नहीं करेंगे जब इस जद्वे के साथ चलेंगे हदीफ हमें हुदूर अलिस्तिया अस्तराम ने फर्माया कि जो आदमी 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 दहाने खोल दिये उन पर बरकतों के दर्वादे खोले अल्ला ने उनको ठकाया नहीं ज्यादा दुनिया उन्होंने दीन के खादिर अपने आपको ठकाया मशक्ट बर्दाश की मशक्ट बर्दाश की जहाद आली रबी लाहनु का कौल है कि हम साथ सो साल भी उसकी बारगां में कबोल करके दुनिया के मसलों को अल्ला असान कर देगा इस दुनिया की अल्ला की नजर में कोई खिमत नहीं वो असानी के साथ देगा कोई उसके लिए कोई काईदा पास नहीं कोई काईदा नहीं वो बगर भी तो पैदा नहीं हुआ बच्चा मा के पेट में है और उसके बाग का इंतिकाल हो गया है आने वाले इस बच्चे के लिए भी उसने इंतिदाम कर दिया यहां को उस बच्चे के लिए भी उसने इंतिदाम कर दिया यहां कोई काईदा खास नहीं दुनिया देने जा कैसी मेहनत हो और ऐसी ऐसे उसके श वे जिए जिए बाद जरूर है कि उसकी इबादत के साथ उसको राजी करके और उसकी दीन की महरत के साथ तो दुनिया बरकत वाली देता है आठानी वाली देता है और हमारा मकसुद दुनिया नहीं है ठीक है हमारी जरूरत है मालदार बनना ये हमारा हदब नहीं है मुकद्दर की अल्ला देगा तो दे लेंगे हमारा हदब नहीं है मालदार बनना हमारा हदब दीनदार बनना जितना फरक है नियतों का फरक मुसल्मान की नियत माल में भी दिन्दार बनने की हो दिन्दार बनने की नहीं हो दिन्दार बने हम इमानदार बने अमानदार बने खेरका और हमदर्द बने यह हमारे हदफ यह हमारे आदाइंग यह हमारा क्वालिटिकेशन है यह हमारी कालीम है यही हमारा एजूकेशन है यह इमानदार, दीनदार, दयानतदार यह सब्जक्ट है हमारे, सच्चा यह हमारी तालिम, और यह असली तालिम है यह वो सब्जक्ट है, वो सारी इसानियत की दरुट के है यह पाट और यह सबजक्त है सारे लोगों की राखो के आन उसके बगर लोगों कर दो भघ्जक्त पर मेनत थी इस लिए हुश्च फिरस दूसरी चीज़ों कि हो गई अरादी मांदार बने की कोशिश में हराद की भंगलवाला बनने की कोशिश में हर आद्मी जमीन दार जाने की कोशिश में है क्रेज हो गया है इसका क्रेज हो रहा है इसके खातिर दीन बर्बाद में इन चीजों के हुसूल में आदमी अल्ला को नाराज कर रहा है इसलिए हमें इसकी दावत देनी है मस्जिद में सोचना है कि सौफी सद्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द् कमस कम धाई घंटा वरना तीन घंटे चार घंटे पांच घंटे किसी को अल्ला ने काड़बार की मश्चूपयत कम जी है रोजाना की कि दो तीन घंटे में टाम हो जाता है वो आदमी उतना ज्यादा वक्त मस्जिद में लगा जैसे कि इस आदमी को रोजी कम वक्त में नहीं और रोजी के फाती ज्यादा वक्त लगाता है यह दुधिक्रतन काम हो जा घाल pew wear चार पाच्छ गंटे में मस्जद के माहव truth के तक्षक्गों पर ज्यादाव स्ज़यदा वक्त दे कि मेरे ला का शूकर रहे उस्ते मुझे 8 गंटे मज्दूरी करने से बचाया है तीम ग्रेंटे में मुझे वोजी मिल जाती है लाओ में ये वक्त मेरे मौला की अबादत में और अल्ला के दीन की मेंनत के तबादों पर लगाती है इसको आपी खनीमत समझे मकसद जिन्दगी आराम करना नहीं है बहुत से लोगों को अल्ला ताला ने फुरसत दी है वो समझे के अपने आराम करें मकसद जिन्दगी आराम करना नहीं है बहुत से लोगों को अल्ला ताला ने आफित वाली रोजी दी है कि उनकी आवक के जराय है जिन्दगीों से उनका पूरा हो जाता है तो ये दूसरा जल्दा दलाश करते कि मेरे पास तो मुश्पूली नहीं तो इसको तो अल्ला का शुकर करना चाहिए कि ये ल्ला तेरा एहसान है कि तूने मेरे रोजी का इंतिदाम आसान कर दिया अब ये जो रोजान आज बंचे में कमाने के लिए खरच करता उसको अल्ला की अबादत पर अल्ला की दीन के दावत के तकादों पर लगा दो ये पर अखलमन्दी की चीज़ है कि आदमी के पास अपने और अपने अहलोयार के गुजारे की रोजी है और उसके बात भी भी ठखने को तया है अपने मकस्त में लग जावे मकस्त में जिन्देगी अल्ला की अबादत के आदमी अबादत में यक्सूर हो पाचो वक्ती नमाजे पाबंदी से पढ़े अजान से पहले मस्जिद चला जावे पुरान चरीप की तिलावत करे अल्ला का दिकर करे तहजुद की पाबंदी करें कि आदमी को यक्सूरी है रात मी जल्दिस हो जाता है रात के अखीर इस्से में उटकर एक गंटा जेड़ गंटा अल्ला के सामने रोवे दोवे दिन के तकादों पर मुलाकातों में गष्टों में जमातों की नुसरत में मुलाकी मिमारों की यादत में मुसीबत जड़ा लोगों की ताजियत में अपने आपकों लगाती है आराम के लिए जिन्दगी नहीं आराम दरूरत है पकदर दरूरत आराम कर लें और खेलपूद के लिए जिन्दगी नहीं जवानों का एक तबका हमारा हुए है जिनको अल्ला नफुरसत दी है तो खेलकूत में 6 घंटे लगा रहा है ये जिस जिन्दे की जायवारे ठीक है कुछ तकाले जिसम के है जिसम की वर्जिश के लिए 15 मिनट 20 मिनट अदा घंटा आदमी ने कुछ वर्जिश कर ली जो हलाव और जायज हो ताकि जिसम में कुछ हासिल हो जिस कुछ से अल्ला की अबादत भी करेंगे मखलू के खुदा की खिद्मत भी करेंगे तो दूशी करो काफी पास जंटे बारी के तो खेलने में लगा दिया ये इतना सस्ता वक्त नहीं है कि जिसको खेल कुछ पर लगा दिया जा रही या इतना सस्ता वक्त नहीं है कि जिसको जिर्वाराम में लगा दिया जा ले या इतना सस्ता वक्त नहीं है कि जिसको पार्ट टाइम को इतना जंदा शुरू करके आदमी अला कि उसके पास लोजी का इंतिजाम है और उसमें लगा दे इससे पहतर है कि आदमी अपने इस जबत को अल्ला की इबादत और इताप में लगा दे और जिनके पास अपने कारोबार और रखी जरूरी आप को मजबूर वक्त है वो उसमें से कम अज़ कम धाई गटा पार इस साल मैं परोज़ए इसाल क्ला है अज़ों आई वर कि अपने वक्त थाइन करें अभी मजलीज के मारे आपको वक्त देए पूरा है उसवफ में आप अपने वखी धाईं थे सुबह से वख से शुरू करना ज्यादा बेदर है सुबह के वख में भरकत उदूल एफ स्राम की दूआ है कि या लग मेरे उम्मत के सुबह का बरकत देने सुबह से अपना काश दूरू करे उलापकों का निजाम बना जिस घर में जाएंगे घरों की तालीम की बात करेंगे हर मुसल्मान के घर में दीन की तालीम होना बहुत दरूरी है जो बुनियादी तालीम हैं वही बुनियादी एजुकेशन हैं हर इंसान के लिए अगर आदमी अपने अल्ला से अल्ला की तरफ से दिये हुए तकादे और अखकामात से अपने नभी से अपने नभी की मुबारक जिंदगी से नवाकिफ है इससे बड़ा जाहिर दुनिया जैसे आज अज की दुनिया में आज की दुनिया कंप्यूटराइज दुनिया हैं रशॉबर में कंप्यूटर है आप इंबहुत पढ़ा लिखा हैं लेकिन कंप्यूटर चलाना नहीं चांता उसको कई रखेगा किसी जए बोलो ने बैर कई भी रखेगे जान समाने का जो ब ये हर इन्सान का बन्यादी बन्यादी जरुट है घर की तालीम में अपने बीव बच्चों को इलम देना है उसका रास्ता ये है कि फजाईल के हलके लगा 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 हो हर मुसल्मान अपने घर में फजाईल के हलके लगा कर अपने घरवालों में विव बच्चों में इसका शौक और अव्रत प्येदा करें उनके जश्वार्त बने अंदर से अलला का बनता बने का जश्वा बना बच्चीों का जश्वाρχत щष्वावद्यूं की बेटियों की तरह और आपकी बीवीयों की तरह बनने का जजबा अंदर पैदा हूँ हमें ये जजबा बनाने बच्चों थीक है उसके साथ अगर हमारी तिजारत पैसे उसके साथ अगर उसको कोई तालीम दे रहा है तो खरज नहीं है लेकिन ये जजबा बिलकुल नहीं जो असल होना चाहिए था जो असल जजबा है इनके अंदर आप्दियत का और हुदूर अलिएस्सलाथ असलाम की इतिवा का और इबादत का और तक्वा और तहरत का और बच्ची और बच्चों में हया और शर्म का जजबा ये जजबा तिलकुल आइग होकर बच्चे में डॉक्टर बनने का जजबा केदा हो रहा है और बच्ची में वकील बनने का जजबा केदा हो रहा है तो ये जजबा उस उनके लिए कारामद जजबा नहीं है ये जजबा कारामद नहीं है यह जबात उनको लेडू गये हैं दुनियादारी के जजबात हो जाए है गर्ड़के तालीम के जरीये से यह मतलूग है जिए बैच के बच्चों और बच्चियों में इमांधर मने का जजबा पैदा हो नमाजी बनने का जजबा पैदा हो قرآن को याद करने का जजबा प्यदा हो हुदूर सल्लाद अर्शन के और आपके सहाबा की इक्तिबा का जजबा प्यदा हो इसके लिए हिकायतِ सहाबा पढ़ी जाती है उसले सहाबा के सहाबियात के अजबाज मुतहरात और बनाते त्यजबात जबान लुदा अर्शन के मुबारख वाकियात उनके इमान के तक्वे के उनके सालिवी के उनके हया के और उनके जजब और जुहत के फिस्से हैं उनकी शुजात और बहादुरी के फिस्से हैं ये पढ़़पढ के सुनाने अपने बच्चों को भी बच्चों को भी पोटों को भी नवासों को भी और ये तालीम ये तालीम एक तामीर है इस रास्ते से हमें उनकी इमानी और अमनी तामीर करनी उनके जजबात को टकोलना है उनके जजबात क्या बना है पहला जब़ा उनके अंदर इमांदारी का पैदा हो, तक्वे का पैदा हो, हयाव का पैदा हो ज़र के माहूल में अगर बच्पन से तालीम है, तो इन बच्चों के बाले वहने तक बालिग होने तक जब मज़ीद तालीम के जो आगे जाएंगे स्कूल में और दीगर ज़गों पर तो वहां तक में इंशालला उनके एमानी और आमानी ज़बात मदमूत हो जाएंगे फिर वहां का बलत माहूल इंपर असा भी करेगा फिर हमारे बच्चे मौले की प्राइमरी स्कूल में और वस्तिक की हाई स्कूल में और विस्तिक की कॉलेज और यूनियर्सिटी में एक मुसल्मान भी होंगे और मुसल्मान होने के साथ साथ मुसल्मान दाई होंगे अपने मजभ के दाई होंगे उनका किरदार लोगों पर मौसिर होगा उनकी इमानदारी और उनकी दियानतदारी और उनकी हया जो है वो लोगों को लिए कशिश का ज़िया बनेगी लोग मतवज्च होंगे कि इमानदार रोगाँ ये घर के माहोर में मिलता है इसके लिए घर की टायरी में जो उसको इसकूल भेजने से पहले पहले हम इमानदार बना दे इनको हयावाले बना दे और इसको दुकान पर बैखाने से पहले पहले इस बच्चे को सच्चा बना दे इसको अमानदार बना दे इसको किसी के अनोकरी पर भेजने से पहले पहले घर के माहोल मेरी माबाप इसक फदाई लिनमाद, फदाई लिरमदान, जखात और हज, ये पाच अरकान इसलाम है, उन पाच अरकान से मुटालिक बनियादी फदाईल की अहादीश को जमा करके, उसके दलिये से मतलू मिया है, जो हर मुसल्मान में इन बनियादी अरकान को जिन्दा करने का जज़वा फदाई लिनमाद, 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 फदाई लिनमा करना माहाल में और तोशिश करनी हैं कि हर मुसल्मान के घर में तामी। हो कोई घर खाली लगा जूसे जो माकी गोड़ में बच्पन से मिल गया वह यहैस्य सरमाया स्वाई फूफा उगे कहता है घर के माहाल में पढ़баं मिला वो गालिया आदमी के अंडर वुसके अच्ची स्थित आने के बाती भी दर के माहूल में आदमें तो अम Peng ये मिली हैं आदवीी से अजो च्किन बुराफे में जाकर कोब हुआ हैं कि जान से गालिया नहीं जाती इव गर के माहुल से मिली हुए हो वो बच्पन का माहुल है जिसकों के अधरात है वदूर अलिए सलाथ उस्वाम ने मदीना मुरा वरा की घलियों में मदीना के घरों में अपनी मजद्द से एक ऐसी आवाद चलाई थी एक ऐसी बात चलाई थी गर गर में अल्ला का वुरान था गर गर में अल्ला का दिक रखा घर गर में सच्चाई अमानतदारी हया अपनी के तज्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द आउलाद माबाद के खादी माबाद में आउलाद के लिशक्त और हम्दादी का जिद्बा हो छोटों वड़ों की तमीज हो एक मौशरा है इसलामी मौशरा जिस मौशरे में खिद्मत है खिद्मत का तसवर वे इसलामी मौशरे में जहां खिद्मत बेगरज है जिस खिद्मत पर अज़र लिए वो इसलामी मौशरे की देन है जहां माबाद की खिद्मत की तालीम है जहां पड़ोसी की खिद्मत की तालीम है जहां ये तालीम है कि तुम अपने पड़ोसी को भूका सोता चोड़कर पेंट बरके बसो ये तालीम है जहां पड़ोसी के हवा न रुक जावे इसके लिए उसकी इजालत के बगएर दिवार तामिर करने को मना किया है ये खिद्मत का जजबा है और उपर एहसान करने की तालीम है कि दूसरों प रखे पुखर एहसान की आजिया और उसकामद्रा लपन नहीं को कहा है और ये कि दाने हाँशिये अगर सदका किया तो बाईए हाथ को पताना चले इतने चुपा कर इतने इख्लास के साथ अहसान करे फखीर की हावचत चेकर इस तरह उसकी हावचत पूरी कर दिजा रिजा इस तसवर को खाइब करना फजाई की किताबों में फिकायत सहाबा में और दीगर जर्वों पर सहाबा के इसार और एहसान के वापियात है खिद्मत के वापियात है एक दूसरों की हमदर्दी के वापियात है एक दूसरों की खेरखाही के वापियात है एक दूसरों के हमदर्द थे, एक दूसरों के खेरखाँ थे, एक दूसरों के खेरखाँ थे, एक दूसरों के खेरखाँ थे, रुहमा अबई रहुम्हुम्हुम्हुम्हुम्हुम्हुम्हुम्हुम्हुम्हुम्हुम्हुम्हुम्हुम्हुम्हुम्हुम्हुम्हुम्हुम् मेहमान नवाजी के अधाब लिखे उसकी मसाइल है कि कोई आदमी हमारे मेहमान आया है तो तीन दिन तक मेहमान की मेजबानी करना उनको खिलाना फिलाना ये मेजबान के जिम्में तीन दिन तक तो उनका इंतिजाम करें आने वालों और मेहमान विश्केदार हो तब नहीं कोई भी आदी में आया हो बस्ती में कोई भी आदी कायो मुसल्मान नहों बस्ती में आया है तो बस्ती वालों का मेहमान हो उसको ठहराने का उसको फिलाने पिलाने का इंतिजाम आत्मी करें बस्ती इसली दॢर खिलाफत का जो दुनिया ने देखा दुनिया ने जो इसल्मी खिलाफत का दौर देनाा तूरöttश में पूरे खिलाफत के दौर में कोई होटल नहीं थी कहीं पर शूल का तसज़ नहीं था खाना फिरींके था और बेहतरीन इंतिजा होता था मेहमनों के लिए उनके रहने का सौने का और उनके लिए हमाम खुसल करने के लिए और उनके खाने पीने का बेहतरीन इंतिजा होता था ये तो हमारी शामत है कि हमने इसलाम की खदर नहीं की और इसलाम की इसलाम के उस मुबारख निजाम की गदर नहीं की उस मुबारख निजाम की गदर नहीं की वनाइट गरीब वो निजाम था और रमन की पिदाए ती कोई टैक्सिस नहीं थे कोई टैक्स नहीं थे उसमें जखाप थी जो मांदारों पर फरद है गरीबों से कोई टैक्स नहीं ले जाए गरीबों को ती खिदमत होती जो उनकी उनकी मदद होती थी उनके लिए बहतरी निजाम होते थी उनके बहतरी निजाम एक मौश्रा हमारा जिसमें खिदमत है जिसम इसार और हमदर्दी है इसलिए कोशिश कर लिए है कि हर घर में तालीम शुरू हो उन मुबारख हस्तियों से जिन्दगी को पढ़ा जाएगा तो वो जिन्दगी अफियार करने के जिद्बात पर नहींगे इसलिए तेह करो इशालला कि अपने घरों में तालीम करेंगे इसलि कोशिश करें गुजराती में हिंदी में घुर्दू में जिस दबान में उपढ़ते सुनते हैं उस दबान में किताब मिलती है घर घर में कानियों शुरू कराई और यह कोई लंबा चुड़ा काम लेकि इसके लिए सांस बर लग जा यहां से जाने के बाद हर मस्जिद्वा कोई महिंगी चीज़ है और उनके वाफ़र में जालीक शूरू करा रहे हो रहे हैं हो रही हैं हो यह और ह्य हैं फिर दर मीड़ दे लिए शौकपा स्यद्वा करें मस्जिद में ला जिसमें सारे नमाजी डेखे हैं पूरे जितने आये सारे नमाजी लेकर तकاه anx अमारी नमाजों में हमारे जिकरोत आममेğ। भी अमाजवत में अबादत में तालनिक माण ला में जान पड़े और लाथ के नाम फर जानुमा लगाने के ज culpa पहुआ हो अल्ला के दिन की नित्वत पर दूर दराज इलाकों में अपनी जान और माल लेकर निकलने के जिर्वाद करें इसके लिए पदाई ले तबलीग उसमें हैं और मुसल्मानों की बस्ती का वाहि निराज में और पदाई ले सब्कात के खूब तरभी बे जानों मान लगाने की जिसलिए मस्जिद में भी तानी जानी जानी और हफ़ते में जो गष्ट गष्टों के दरिये से यही मतलुत हैं यह जाए हमारे महलों में हमूँ में पहलाए इसलिए एक दिन अपना को इतार कर ले एक दिन दूसरी बस्ती का कोई पड़ोस के महले का कि जहां हाज़त जरूरत है मश्वरे से दूसरा गष्ट ले करें और एक मेहनत की फिज़ा बनाए अपनी दाथ, अपना घर, अपना महला, अपनी बस्ती, बस्ती का पुर्ब जवार दूसरों के दूसरे गश्के जरिये से और हर महीने तीन दिन लगाकर और वो जवार की इतनी चोटी बड़ी बस्तिया है, उन बस्तियों में जिज़ा बनाए, कोई बस्ती खाली रहा है, हम दर्दी लेकर, एक खेरपाई लेकर, अपने आपको मिटा कर, हम कुछ ने चाते दुसरा, हम कुछ ने चाते, कोई गाली द ये अल्ला के नेक बंदों का च्केवा रहा, कि उन्हों ने अन्सानियत की हमदर्दी और तैरफाई में अपनी जान, अपना माल, अपने जज़वाद, अपनी इज़तों को पुर्बान किया, किसे खुश किसमत को अगर ये तौफिक हो जाती है, जहे पिसमत, इसलिए हम, बिला किसी खरस, उसी से कोई खरस नहीं है, किसी से कोई खरस नहीं है, कोई हमारी सुन रहा हैंगी, सुन नहीं सुन रहा है, सुनने की इस्तेदादा करेंगे, उसको हदिया दे कर, खाना किला कर, चाहे पिला कर, उसको सलाम करके, मुभबत से उससे मुलाकाद करके, उसकी गमी में शरीक होकर उसके अंदर सुनने की इस्तादाद बनाएंगे जो सुन रहा है मौबबब के साथ उनको बात सुनाएंगे उनसे बात करेंगे पूरे वुथूख के साथ और पूरे यकीन के साथ बात करके एक एक भाय तक इसके लिए फिर अपने कामकाज अपने घरबार की जिम्मेदारियों के साथ रोज़ाना धाए गंटे से उपर जितनी अल्ला को फिर दे पांच गंटे आठ गंटे की उस वक्स को फारिख करते हुए काम करते रहेंगे और फिर अपना को एक हफ़ता टे कर लेंगे महीने का उस हफ़े पर अपनी हर जिम्मेदार साथी अपनी जमात बना ले आठ दस बारा नए आज़ियों को तयार करें इतने नए लोगों को तयार करें आगे से अपनी तारीख टे कर ले हफते पहले से दस दिन पहले से और मेन्ट करके अपनी जमात बना कर फिर उस थाकियों को इस माहौल से निकाल कर किसी पड़ोस की बस्ती के मजज़िद के माहौल मिले जारा छोटा गाव में वहाँ मस्ज़िद नहीं है तो अपना टेंट लेकर जारा पंबु लेकर चले जाओं और उस गाओं में तिंगे कंधरा भी इस मकाम हैं उनके पास जाकर खेरें कि अपना टैंप लगा देगे करण वाले बहुत से फिरी वाले जाते हैं यूँ खेरिकर चले जाते हैं तो नुपर आपक पंबु वाले जाते हैं कर पर के ले जाते हैं और बतन बनाने वाले हैं करद बाले वो चांकर अपना डे ररा डालते हों जहाद के लोगों की दरवत पूरी करते हैं और उनकी कभाई उपिया होगा हूआ ₤ आएसे हम Allah की निस्वस पर जमात पर जाहेंगे जिहाद को मजशी नहीं है तो बूस्जच में ठैरेंगए अबाद्थ हाना है तो उसमे ठैर जाएंगे लेकिन Lift नहीं बाद्थ हाना नहीं है तोटी बस्ती है पंदरागर 20G, 20G, مسلمانوں کے अपना टेंट लेकार जाकर टेंट टाل देंगे वाँ और तीन तिन उनके पास रहेंगे 15 वक्त की अजान होगी वाँ जिस माही ना अजान है ना अगामत ना अल्लाइ का दिक्र रहें ऐसे मसल्माँ ऐसे मसल्माँ जो किसी ने किसी दर्जे में अजान सुनते हैं एकामत सुनते हैं तो उन से इर्तिदाद का कम खत्रा होता है कि वो मुर्तद नहीं होने जुमा पढ़ते हैं मज़्जिस से उनका तालुक है अजान सुनते हैं लेकिन जो मुसल्मान जो अनादान का भी सुलगा है साल पर उनों को अजान की आवाद में आ रहे है तेखामत की कोई आवाद में नहीं है ना कोई मजजिद का वहां माहूल है तो ऐसे लोगों में एकिदार का बड़ा फ़त्रा रहता है दुन्या में जहां जहां एकिदार है वहां ऐसी वस्तियों में कि जह आजान नमाद भी है इसलिए हमारी ये कोशिक होगी ऐसे जबों पर जाकर दिन दिन नमाद पढ़ेंगे अजान करेंगे और उनको समझा हो जाकर लाएंगे अपने पार और उनके जहन बनाएंगे कि वो भी रोजाना इसी तरह चाहे दो मुसल्मान हो तो दो और दो नहीं एक भी किसी जगा रहता है वो एक आजमी भी अजान करे और फिर उसके बार नमाद पढ़े और दो हो गए हो तो दो आजमी अजान नमाद भाजमाद अदा करे वहाँ वस्टी में जहां कुए मुसल्मान आबाद हो वोहाँ अजान नमाद भाजमाद शुरू कर जाएड़ जहां कुए मुसल्मान आबाद है और उनके चोटे बच्चे हैं उन बच्चों की तालीम उताजियत के भारे में उनके माबाद को फिकर्वन किरेंगे कि इस बच्चों को पुरान सुखाओं, इसको निसी मक्तब में दाखिल कराओं, उनके फुर्वजवार में कहीं मक्तब हैं, उनको मतवच्चे करें अपने बच्चों को वाच ओड़ें। ऐसे इलाकों में दिनी तालीम का इंतिजाम हो, इसके हम कोशिश करेंगे। कर् climbing के लिए लगार चांघ कि उस लिए उसके लिए से वाले देन को फ़िकरมาण करेंगी उनके माबाप को फिकर मपार उन्हाले वालों माबाप को चोटे ओचे पवका साल के बच्चों को 40 40-40 किलो मिटर दूर रोजाना बसों में बेचते हैं माबाप के अंदर फिकर आई और उनके पीशे महीने का महीने का हजार हजार रुपिया और जोदो हजार रुपिया की की सदा करते और उनके ट्रावेलिन का खरच उठाते माबाप के फिकर आई तो यह कोशिश जिस दिन माबाप में फिकर आईगी अपने बच्चों को पराण पढ़ाने की और अपने बच्चों को दीन सिखाने की तो फिर दीन की तालीब के लिए पुए उदर बाकी नहीं रहेगा जो अभी उदर है माकूल इंतिजाम हाफस में मिल्जूर करेंगे तो भाई यह हमारी दोगोत है उनके अपने दीन के बारे में भी अपने उलाद के दीन के बारे में फिगर्मन करना है इसके लिए तीन तीन दीन की जमाते लेकर और वो जवार की बस्तियों को तलाश करें जो अदाद इलादे जहां अमुमन जमाते जाती रहती हैं बाहर की जमाते भी जाती हैं वहां तीन दीन की जमाते अपनी न भीज़ें बल्के अपनी तीन दीन की जमातों को ऐसी वस्तियों में डालें कि जहां अमुमन जमाते नहीं जाती है मेमान जमातों के नहीं बिर सकते मेमान जमातों मकामी लोग हैं मकामी लोग पुर्बानी दे मुझादे को बर्दाश कर ले अगर हमारे इस पुर्बानी और मुझादों पर उन इलाफों में नमाज, जिक्र तिलावत और अबादत और बच्चों की तालिम और तर्वियत का लिजाम जारी हुआ ये हमारे लिए सदके जारिया होगा ये हमारे लिए सदके जारिया होगा हम तो दुनिया से चले जाएंगे लेकिन उस बस्ती की नमाज उस बस्ती वारों का जिकर तिरावत इबादत उनके बच्चों की चुर्ण की तालीम काजर हमको वहां कबर में मुप्त में मिलता रहेगा इसलिए अपनी warmth को सामने रखे और मेहरत के मजबूत से मजबूत अजाइन करें इरादा करने में भुखलन करें मजबूत अजाइन करें अरादों को लेकता है अंडर से इरादे बनावे और तैय करें इंशालला इन पांचों अमाल को पूरी पूर्बानी के साथ करें इसलिए जल्जी पूरा कर रहे हैं कि अगला एक काम ही हमारे मजलिस में शामिल है मजल्स हमारे खत्म नहीं वह काम पूरा होगा फिर हमारा मजल्स खत्म होगा इसलिए अभी आप अधरात को बिठा देगे उसमें जो दर्मियान में आपने नियत एकीन अमाद की उसमें अभी अपने अवकात की पूरी ताइन कर ले रोजाना का अपका धाए गंटा किस वक्त लगेगा इस पुरा लगा दोगे तो जो घंटे और फजान का शांप दो लेकिन एक बात का है करें हमारे पांच पांच कामों में जाही घंटा एक मुस्त अमल है जो रोजाना घरदर की मेहनत हो उसके लिए बेंटर ही है कि जितना सुबह वक्त जाएगा वही ज्यादा बे इसलिए जिनके पास लखत है कोई बड़ी मजबूरी नहीं है वो तो यही चाहिए कि सुभा की लख में हम अपने राइजन से बुरे बढ़ा देगे और जिनको कोई मजबूरी है जो गंड़े सुभा रादा बेटा शाम को रहे हैं और अपने तीन दिन के हफ़े की ताही चाहिए कि हमारा पहला दुटरा-थीसरा की हमारा हुझा होगा और पूरी मेनट करते हैं अपनी जमात सुखर्णब बनाईएं घर्टी तानीम अपके घरवालों से निश्चुरा करके घर जाकर तेगारे था दो इसमें शरीक हो जाने और दौनों गट्टों के दीन और वक्त तेया होते हैं मश्विदित उन्ही अवकार तो उसको भी शरीख हो जाना और अपना सालाना हो अवल अम्बर पर तेया करें जिए इंचाला चार मेरे देंगे हर सामे उतनी तोफिक ने पर एक सार चार मेरे एक सार चिला लगा जा या कमस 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 कम आफरी दर्जे में अपना साल का किल्ला किसी हाल में नावा ना करें तैयार है इसके लिए वह जाने वाँ आप तो नकद रखी दसी बना लेकिन जो अभी इसकिमा से नहीं जा रहा हैं और आपके महीने तेया हैं या महीना तेया नहीं दो तीन साल छूट हैं तो हुआ नंबर पर यही है कि इसकिमा से लगजियत की तब्सी बना लो अभी आपके हल्के लगा रहा हैं एक एक हल्के का नाम बोले के पड़े होकर मज्जिद वाइस बैखें अपना ठाई गंटा तीन दिन का हक्ता और सालाना वक्ता महीना और क्या वक्त लगेगा व उसको अभी बच्चों में आपको अधाइन करके अपने इस नाम में को लिखवाना है इसलिए पिलान के साथ है बैखोगे बैए इसलाम पुरा हर्का इसलाम पुरा हर्का उनके अलाम और को इलाउट है इसलाम पुरा हर्का इसम्हें मंची बस्तिया इसलाम पुरा मतमस पूरा विफ्लोल जलूर ठीड़ाओ यह सारी बस्तिके लोग अभी कोई ना उद्ञेए ओभाए ओभाई पैडिज़ा पैडिज़ा काम कम वस्ता है इस तो खड़ो जाते हो इस अब खंबात का है खंबात कब कर रहे हमार تी किशिप रही हैं कि रềnत मेजित तरे कर यह हुए हैं और वह सट का एक का आपकी सब मेजितों के साथ्रा पता पर दूसरों करों परता ये स्थीमं पर्वास परशांजानी इस तुनाब के पास आजाओ अधर के पास हमारा गोगर तो तो पक्र गोगर का बैठाएं इसनार अपने जोगर वाले का बैठाएं याटकूर अपने आपने निए पर यह साथिंग इसके बाद भारेज ने पर्दाएं नाकोर गाएं, नाकोर भाजरास शिवाल या, है याल, कफड़ों का बेटा है, कफड़ाज, आकप्रा मजमा काएं, मस्वजीर आपकी, बुलावर, सब को उला लो, इंटां आ चले याँ, वहाँ, बढ़े गाँ, बढ़े लिए गाँ, बढ़े लिए, बढ़े, लिए गाँ कुछें को था? कुछें? कोजिया, कि अपी को भैटो! कुछी? कजिरी का है कजिरी? आप पर एक कजिरीकस है कि सुभी श्टाल रहा? योडरी से पहला आप कि अड़े क्यों पर निया हुआ पहने हैं जो हुआ थी हुआ जा फया हुआ। स्टूरा कर पहुआ को श्ट्री हुआ नवा गांप पेषी रामोर देमोर है हम आई कर दो कि लिगन कर अई तब आरपूर का दाओ करते हैं करापूर बड़ेखने लुटे हूं कि ना दावके ना जो लगए सब्सक्राइब अ ये करो हुआ अजय क्यों कहा है इसरु है यह इसलिएधक है मेरा मरे मजी bardziej के यह कुछ पारेता पारफ मुझेशिक्पलू इसलिए न है Confeduth मुझान को पारिये बता में पहुतस調 की कर दो कि नीए कि आपके साथ जोन की जोन शारट दो ले है कि हाउ ठीजों के आपके स्थार अब की जोन हाउ कि जोन का है हाउ कि जोन